नमस्कार मैं डॉक्टर हिमत आज आपको ये बताने जा रहा हूं कि कोरोना वाइरस कब खतम होगा जैसा कि आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा होगा सिंगापूर इस्टेडी ट्राइल के लिए पर मुए उस ट्राइल से अभी सैडिस्फाइल नहीं हूं क्योंकि जो कोरोन वाइरस का ट्रीटमेंट कर रहे हैं डॉक्त तो इसमें क्या स्टेडी सामय आई है कब तक खतम होगा कैसे खतम होगा यह मैं आपको बताने जा रहा हूं पहले हम समझने कोरोना वाइरस क्या है कि यह एक ऐसा वाइरस है जो हमारे इंहलेशन रूट से जाता है सांस लेने के अगर कोई पेशन कोरोना वाइरस संक्रामी तो हुझालेशन तो हमें सब्सक्राइब करते हैं पर मास्क पहिसका में त्रीटमेंट का कोई त्रीटमेंट नहीं है, आपकी बाडी ही इसको ठीकर सकती है और जो भी treatment है वो symptomatic है आपको जो भी symptoms आएंगे उनको treat करेंगे as a symptomatic treatment कोई exact treatment इसका इवलेबल अभी तक नहीं हुआ है जैसा कि कुछ लोग सोच रहे है hydroxy chloroquine, HIV AIDS की medicine और Remdesivir, Ebola में यूज होने वाली medicines यह सब help करेंगी तो यह symptomatic treatment है 100% treatment नहीं है इस बात को ध्यान लखी दूसरी चीज मैं आपको एक चीज और यह बताना जा रहा हूं कि वाइरस खतम कैसे होगा इंडिया में लाखों से भी ज्यादा positive है कॉरुमा वाइरस के अगर हम एक time पे तरहे हों क्योंकि test हो ही नहीं पा रहे है इतने test होते ही इंडुस्तान में आप देखो कि छोटे-छोटे देशों में इंडिया से ज्यादा पढ़ देके test हो रहे है पर इंडिया में test नहीं हो तो यह कारण है जो हमें बता रहे है अभी भी हम बात करें तो कॉरोना वाइरस से कौन मर रहा है जादा था मोड़लाइट हो इसका fortality rate हर देश ? मढ़ने का रेशों तीन आदंवी मर रहे है चार आदमी मर रहे है किसी देश में दो आदमी मर अलग अलग देश का अलग अलग क्राइटेरिया है क्योंकि वहां का मेडिकल ट्रीक्मेंट अलग है तो कई तरीक इसकी वारिएशन है अब हम फिर बहुत कर रहे थे खतम कब होगा तो बता रहे हैं कि इसमें मल को रहे हैं पहले हैं और जिसका इन्यून सिस्टम बहुत वीक है कोई माल नरिष्ट है तो ऐसे आदमी को जब कोरोनावारस होता है तो उसके मरने के चांसे बहुत चाहरा है अब मैं आपको बताता हूं जो हेल्दी यूमर है जो यांग प्रेशन है जिसको कुछ भी नहीं है कोई बिमारी नहीं है चाहिए यांग गर्ड हो जिनको कुछ नहीं है तो आप देखेंगे कि जब हम होस्पिटल में कॉरोना पेशेंट्स को रखते हैं उस केस में जो हेल् प्रेटी किसी न किसी बिमारी से सफर कर रहा है चाहिए वो जवान हो चाहिए ओल्ड हो कोई भी हो उसको बहुत प्राब्लम होती है उसको खांसी होती है गुखार होता है जुखाम होती है सरदर्द होता है बहुत पसीना आता है सास फूलने लगती है लंग्स खेल होने जीरोड़ा वायरस सबकों नहीं पर मैक्सिमों पेशिंट वही हैं जिता है इम्यूर सिस्टम करने के लिए आप योगा करें अच्छी एक्सराइज करें और फिक हो सकते हैं अगर आप अच्छे वितामिन लेते हैं तो आपको होगा भी नहीं अब मैं आपको फाइनल ये बता देता हूं बार बार राउंड राउंड नहीं घुमाता हूं ये कोरोना वाइरस को खतम होगा तो मैं बता देता हूं ये जब कॉम्टी स्प्रेड हो जाएगा नंबर ऑफ से उप्रेशन एफेक्ट होगी इसमें तो क्या होगा ये हमारी बॉडी में एक resistance डालक कर लेगी हमारी बॉडी इसकी अगेश्ट एक रइजिस्टैस डालक कर लेगी और एंटिबोडीज डवलप करनेगी खुदी इस वाइरस के अगेश्ट और ये वाइरस हमें हाम नहीं कर पाएगा हमारे इंविन सिस्टम इतना ग्रो कर जाएगा वही इंविन अर्थ पे या कंट्री में सर्वाइब करेगी जिनका इंविन सिस्टम इस्ट्रॉंग होगा जिनक सभी लोगों में ये इम्मूनिटी डवलप हो जाएगी कोरोना वाइरस के अगेंश्ट की वो सर्वाइब कर सकेंगे और जब वैक्सीन आएगा तो वैक्सीन तो इसका exact treatment होगा ही पर अभी आने में बहुत टाइम लगेगा तो हम पहले तो ये भी समझे लें कि